नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मखरण डूंगरी मार्बल्स आप किस तरह अपने गर में अफोर्डेबल और एकोनोमिक रेंज में लगा सकते हैं और इसकी प्राइस रेंज क्या है और कलर और पैटर्ण कौन से आते हैं तो चलिए वीडियो क कितनी है और उनकी साइज क्या है तो कुछ इस तरह से यह मेरे पीचे चार स्लेब लगी हुई है जिसमें आप देखेंगे तो दो स्लेब आपको एक कलर की एक चटान की बनाई हुई दिखेगी और यह दोनों जो स्लेब है ग्रे और वाइट के कॉम्बिनेशन में हैं बात क जो जिस रेंज का है वही रेंज हम बताते हैं डूंगरी की रेंज सो रूपे से लेके 300-400 रूपे पर स्कॉर पिट तक जाती है तो यह एक मीडियम ज्यादा एक्स्टर ओडिनरी नहीं स्मॉल लोट होने की वज़े से इनकी प्राइस कम है और 150 रूपे की प्राइस रेंज इस तरह होगी दूद्या वाइट और ग्रे कलर के कॉंबिनेशन में है यह और इसके पास में जो सेकेंड पड़ी है यह भी सेम इसी चट्रान की अलगी हुई है दोनों की क्वांटिटी की बात करें तो एक हजार स्कॉर फिट के गरीब इनकी क्वांटिटी है और नेक्स ज जब आप देखेंगे तो जो पहली दो स्लेब है इससे में कहूंगा इदर दिखाए तो उनसे मैच करती हुई ही लगेगी हंडेट प्रसेंट मैच करता वाब लोग आता ही नहीं है क्योंकि एक स्लेब एक बार अगर माई से निकल गई तो फिर उसमें पैटर्ण चेंज आन तो आपका घर का मेन एरिया है वहां आप स्लेब लगा सकते हैं और जो बेडरूम है और जो स्मॉल एरिया है उनमें इसी क्वालिटी के आप कटपिस लगा सकते हैं जिनकी प्राइस रेंज ओल्मॉस्ट डूंगरी कटपिस की 40 रुपे से लेके 80 रुपे तक रहती है और ड डूंगरी कटपिस की रेड भी अलगलग वेरी होती है क्योंकि इसमें वेरियेशन आता है आप सोच रहों कि 60 रुपे में भी दोबाईदो और 80 रुपे में भी दोबाईदो इसमें फरक क्या है तो मैं आपको बता दूँ कि डूंगरी की जो छोटी स्लेब आती है उनकी र अंदर जब आपन 300-400 वाली डूंगरी के स्लेब होते हैं उनमें भी क्रेक्टाइल बनती है उनकी जो सोटिंग होती है उसकी प्राइस थोड़ी हाई होती है तो इस तरह आप समझ गया होंगे कि डूंगरी की टाइस की रेड अलगलग क्यों होती है उसमें दो रिजन आ होगी और वही उसमें मिक्स मेट्रियल है बहुत कलर वेरियसन अरा लगने के बाद एक यूनिफॉर्म कलर का फ्लोर नहीं बनेगा तो उस टाइल्स की रेट कम होगी इस तरह अगर आप मेन एरिया के लिए स्लेब लेंगे और स्मोल एरिया के लिए कटपिस लेंगे तो करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू पर वाचिंग